Hey guys welcome back to another video. तो लास्ट मैंने एक वीडियो बनाया था blue Guardian के ऊपर। blue Guardian का मेरे पास एक फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का अकाउंट था, जिसका फेज़ वन मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया कि पास कर लिया था, वो भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ। तो उसके बाद अभी जो फेज़ टू था, तो फेज़ टू भी मैंने अभी क्लियर कर लिया है। उसकी अभी मेरी एक्यूरेसी क्या है, उसमें कितने मैंने ट्रेड्स लिए थे, क्या मेरा विन रेट रेशियो था उसमें, और मेरा आर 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 क्या था उसमें, और मैंने कौन से ट्रेड लिए थे, कौन से पेयर में लिए थे, तो इन सभी के बारे में डिटेल में इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और मैं ट्रेड्स भी आपको समझाऊंगा कि मैंने वहाँ पर ट्रेड कैसे लिए थे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, काफ़ी कुछ आपको सीखने के लिए मिलेगा इससे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे आपको forex से रिलेटेड और प्रॉप फर्म से रिलेटेड कंटेंट मिलता रहेगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। सो गाइस देखिए, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको मेरा डैशबोर्ड दिखाता हूँ जो मैंने पास कर लिया अकाउंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये फेज़ टू का मेरा अकाउंट था। यहाँ पे फोर परसेंट का मैंने प्रॉफिट टारगेट कर लिया है कंप्लीट। यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव्स में भी प्रॉफिट टारगेट कंप्लीट हो चुका है। तो इसके अभी स्टैटिक्स दिखाता हूँ मैं आपको कि स्टैटिक्स मेरे क्या थे इस अकाउंट पे। तो मैंने टोटल ट्रेड्स यहाँ पे फोर्टीन लिए थे इस अकाउंट पे, सेकंड इस पे। वहाँ पे एवरेज विनिंग ट्रेड जो है मेरा यहाँ पे टू थर्टी सेवन डॉलर का था। टोटल लॉट साइज यहाँ पे थर्टी सेवन हुई थी मेरी। एवरेज जो लूजिंग ट्रेड है वो सेवेंटी डॉलर था। तो सेवेंटी के अगर आप इससे कंपेयर करोगे तो average one is to three का तो आर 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 आएगा ही मिलेगा मुझे। तो वो देखिए एवरेज यहाँ पे ट्रिपल आर जो है वो थ्री पॉइंट थर्टी फाइव का आ रहा था, मतलब average one is to three में किसी भी ट्रेड में ले ही रहा था। उसके बाद विन रेट देखिए, यहाँ पे विन रेट मेरा सिक्सटी फाइव के अराउंड समझ लीजिए होता, हाँ था मेरा सिक्सटी फोर पॉइंट ट्वेंटी नाइन। तो विन रेट भी काफ़ी अच्छा था इस अकाउंट में, प्रॉफिट फैक्टर भी काफ़ी अच्छा था सिक्स पॉइंट जीरो फोर का, और एक्सपेक्टेंसी भी यहाँ पे वन ट्वेंटी सेवन डॉलर आप देख सकते हो। और टाइम देखिए कितना लिया मैंने पास करने में, टाइम था यहाँ पे एट डेज, तो एट डेज में मैंने इसे पास कर लिया था। इक्विटी अभी आप देख सकते हैं अकाउंट की fifty two thousand sixty eight dollar यहाँ पे शो कर रही है। मुझे फिफ्टी टू थाउजेंड करनी थी फिफ्टी डॉलर की, तो यहाँ पे ये मैंने अकाउंट पास कर लिया है। इसके अभी कुछ ट्रेड्स भी दिखाता हूँ आपको। फेज़ वन का भी मैंने लास्ट टाइम दिखाया था, लेकिन फिर से एक बार दिखा देता हूँ। ये फेज़ वन था, देखिए फेज़ वन में एट परसेंट का प्रॉफिट टारगेट मैंने कर लिया था। और इसके स्टैटिक्स में आप देखोगे तो सेवन ट्रेड्स थे इसमें, और टोटल विन रेट है वो हंड्रेड परसेंट का था यहाँ पे। अगर इसका वीडियो नहीं देखा होगा आपने तो आई कार्ड में मैं आपको वीडियो की लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप उसे देख सकते हो। इसमें भी ये काफ़ी अच्छे से मैंने ये पास किया था। इसमें सिर्फ सेवन ट्रेड्स में ही मैंने ये टोटली पास कर लिया था पूरा account hundred percent win rate ratio के साथ। तो इसमें अगर आप देखेंगे प्रॉफिट फैक्टर, फैक्टर वो तो इन्फिनिटी होगा इसमें, क्योंकि हंड्रेड परसेंट का विन रेट रेशियो है, और आर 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 भी इन्फिनिटी था उसमें समझ लीजिए, क्योंकि एक भी लूजिंग ट्रेड नहीं था वहाँ पे, इसलिए। तो चलिए अभी मैं इसका जो हाँ, सेकेंड फेज था मेरा जो मैंने पास कर लिया उसका अभी ये देखा था मैं आपको कि उसमें ट्रेड्स कौन से कौन से लिए थे। तो यहाँ पे अकाउंट हिस्ट्री में जाएंगे हम, तो अकाउंट हिस्ट्री में देखिए यहाँ पे आप ट्रेड्स देख सकते हैं कि ये सारे ट्रेड्स थे मेरे। अभी लास्ट के जो है वो दो ट्रेड्स जो मैंने लिए थे वो एक ही ट्रेड था, मतलब उसमें मैंने छोटी छोटी क्वान्टिटी, क्वान्टिटी थोड़ी बढ़ाई थी। तो वो कैसे मैंने किया उसके बारे में अभी बताऊंगा। मैंने वो गोल्ड में ट्रेड किया था, बाइंग के साइड में था ये, कल की साइड में। यहाँ पे देखिए आप ओपन प्राइस मेरी क्या थी, इक्कीस सौ पंद्रह पे मैंने ओपन किया था, और जो क्लोज था वो इक्कीस सौ साढ़े अठारह पे था समझ लीजिए। तो इतने में ही मैंने वो क्लोज कर लिए थे दोनों ट्रेड और उसमें प्रॉफिट कर लिया था। तो इसी ट्रेड के बारे में अभी मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा आपको कि कैसे मैंने वो ट्रेड लिया था, किस बेसिस पे मैंने ट्रेड लिया था।
तो सबसे पहले देखिए, कल जो फाइव मिनट का टाइम फ्रेम था, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे मैंने दोपहर को ट्रेड लिया था जब लंदन सेशन चालू हो चुका था। तो लंदन सेशन में मैंने देखा पहले कि एशिया सेशन में क्या हो रहा है, तो मार्केट्स साइडवेज जा रहा था, थोड़ा थोड़ा नीचे की साइड में आने का पुश कर रहा था। तो जब वो नीचे नीचे आ रहा था, इसका मेन सबसे बड़ा ये था कि आपको पता होगा कि गोल्ड का जो एक ये ट्रेंड है वो ट्रेंड बुलिश जा रहा है, अच्छा खासा गोल्ड अपर की साइड में जा रहा है, तो इसके लिए हमें बाइंग के साइड में ही यहाँ पे पोजीशन देखनी पड़ेगी। तो ऑर्डर ब्लॉक पे ही से मैंने यहीं पे भी ऑर्डर ब्लॉक पे ही ट्रेड लिया था। तो ऑर्डर ब्लॉक अभी मैं दिखाता हूँ आपको कि ये जो ये पिन बार दिख रही होगी, पिन बार मेरी काफ़ी फेवरेट कैंडल है, मैं प्राइस एक्शन भी करता हूँ ना, तो इसके लिए पिन बार मेरी फेवरेट कैंडल होती है, तो उस पर मैंने ट्रेड लिया था। तो सबसे पहले देखिए, ये जो फाइव मिनट पे मैंने वो कल ट्रेड लिया था, वो छोटा सा स्कैल्प बोल सकते हो आप इसे, स्कैल्प के लिए मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया था। तो ये जो पिन बार है इसको मैंने ऑर्डर ब्लॉक समझ के इसको मार्क कर दिया था, क्योंकि ऑर्डर ब्लॉक बनने के बाद भी देखिए यहाँ पे एक ये भी छूट गया था, क्या बोलते हैं उसे, फेयर वैल्यू गैप भी था यहाँ पे। तो इसीलिए मैंने वेट किया था कि एशियन सेशन में जब ये हो रहा है, मार्केट नीचे आ रहा है, तो लंदन सेशन में वो हाँ मोस्ट ऑफ द टाइम ऊपर जाने का ही ट्राई करेगा। तो इसीलिए मैंने वेट कर रहा था कि एशियन सेशन में यहाँ नीचे नीचे आया था, लंदन सेशन जैसे ही चालू हुआ उसके बाद देखिए यहाँ पे एक पिन बार बन गई थी कैंडल फाइव मिनट पे। तो ये जो पिन बार कैंडल बनी यहाँ पे फिर से हैमर बोल सकते हैं आप इसे, या पिन बार भी बोल सकते हैं। यहाँ पे मेरी एंट्री मिस हो गई थी, इसीलिए मैंने थोड़ा वेट किया कि इसके बाद देखते हैं। तो यहाँ पे एक कंफर्मेशन भी मिल गया था, ये जो ग्रीन कैंडल बनी है इसने अच्छी खासी एक बाइंग मोमेंटम यहाँ पे दिखा दी थी। तो इसके बाद मैंने वेट किया थोड़ा सा, फिर से यहाँ से मार्केट जो है वो नीचे आने का ट्राई कर रहा था स्मॉल धीरे धीरे। तो मैंने सोचा कि चलिए एक बार एंट्री कर ही लेते हैं यहाँ पे। तो मैंने सिंपली यहीं पे एग्जिट एंट्री कर ली थी मेरी, और मेरा जो एसएल था वो पिन बार के यहाँ था, पिन बार का जो लो है वहाँ पे मेरा एसएल रख दिया था मैंने। यहाँ पे भी आप रख सकते हो थोड़ा, अगर आपको ज़्यादा सेफर साइड होगा तो ऑर्डर ब्लॉक जहाँ पे होता है आपका ऑर्डर ब्लॉक का जोन, उसके थोड़ा सा नीचे आप एसएल रख सकते हैं। कभी कभार क्या होता है कि आती है कैंडल यहाँ पे वीक छोड़ के चली जाती है, मतलब ये जो जोन है जोन में यहाँ तक आएगी नीचे, वीक क्रिएट करेगी, फिर यहाँ से अपर की साइड में जाएगी, तो वो होता है। इसलिए सेफर साइड के लिए आप यहाँ तक नीचे भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा एग्रेसिव लिया था, इसीलिए मैंने यहाँ पे जो पिन बार है उसके ही नीचे का एक ट्रेड ये रखा था, मेरा एसएल रखा था। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे मेरी एंट्री थी ये रेड कैंडल पे फाइव मिनट के। यहाँ पे एंट्री करने के बाद ये थोड़ा सा फिर से नीचे आया था और उसके बाद यहाँ से एक अच्छा पुल बैक आ चुका। तो यहाँ पे देखिए ये सिंपली यहाँ से जब ऊपर गया तो मुझे यहाँ पे आर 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 कितना मिला, वन इस टू थ्री का आर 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 मिला। और यहाँ पे मेरी क्वांटिटी मैंने यहाँ पे ऐड की थी फोर की, पहले टू का लॉट बाद में टू का लॉट, तो फोर टोटल फोर लॉट मैंने यहाँ पे लिया था। और वो फोर लॉट में ही मैंने यहाँ पे गोल्ड में जो ट्रेड लिया उस पर पास कर लिया वन इस टू थ्री का। तो उसमें टोटल मैंने कितना बनाया था यहाँ पे देखिए फाइव नाइन्टी सिक्स डॉलर और यहाँ पे सिक्स सिक्सटी सिक्स डॉलर। तो इससे सर समझ लीजिए आपने बारह सौ से थोड़ा सा, तो यहाँ पे मैंने टोटल जो है वो बारह सौ से ऊपर का प्रॉफिट कर लिया था। उसके पहले मैंने आठ सौ डॉलर का प्रॉफिट कर लिया था, जनरेट ही कर लिया था। तो यहाँ पे मुझे सिर्फ बारह सौ डॉलर ही चाहिए था, तो वो एक ट्रेड में मेरा हो चुका था, इसकी वजह से मैंने वो अकाउंट है वो पास कर लिया था यहाँ पे। तो सिंपली सा ट्रेड वही था कि ऑर्डर ब्लॉक को ही मैं मोस्टली देखता हूँ, ट्रेंड क्या है मेरा, ट्रेंड देख के ऑर्डर ब्लॉक अगर आप अच्छे से मार्क करोगे और अगर वो ऑर्डर ब्लॉक पहले से ही टेस्ट नहीं हुआ होगा तो वहाँ पे एक अच्छा खासा आपको रिएक्शन मिलेगा और वहीं से आपको फिर अच्छी एक मोमेंटम भी मिलेगी और वहाँ से आप ट्रेड ले सकते हो। तो यही मैंने सिंपली सा ट्रेड लिया था, इसमें वन इस टू थ्री का बुक कर लिया था प्रॉफिट और अच्छा हो गया मेरा, पास हो गया अकाउंट। और अभी जो है आपको ये भी दिखाता हूँ मैं कि मेरा जो है वो Funded account भी आ चुका है अभी, यहाँ पे दिखाता हूँ आपको।
ये देखिए, ये मेरा Funded account है। यहाँ पे आप अकाउंट स्टेटस भी दिख सकते हैं कि फंडेड है ये। तो फिफ्टी थाउजेंड का Funded account में अभी मेरे पास आ चुका है। इसमें कोई प्रॉफिट टारगेट नहीं होने वाला मेरे पास। मैक्सिमम डेली और मैक्सिमम ओवरऑल लॉस ही यहाँ पे आपको सिर्फ मिलेगा देखने के लिए। तो यही मेरे पास होने वाला है। अभी इसमें कोई भी ट्रेड लिया नहीं मैंने, क्योंकि आज ही आया ये अकाउंट, तो अभी इसमें ट्रेड करूँगा मैं। तो इसका पे आउट का जब आएगा वीडियो वो भी मैं आपके लिए डालूंगा, पे आउट आने के बाद कि पे आउट देते या नहीं। तो कॉन्ट्रैक्ट भी मैंने साइन कर लिया इनका, देखिए कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हो चुका है। और जो इसका ये होता है के वाई सी, वो के वाई सी भी कर लिया। अगर आपको पता होगा कि के वाई सी कैसे करना है उसके बारे में मैं भी आपको बता देता हूँ। के वाई सी के लिए सिंपली कुछ नहीं होता, आपकी सेल्फी लेते हैं उसमें के वाई सी में, सेल्फी के बाद आपका कोई भी एक गवर्नमेंट आईडी, तो मैंने यहाँ पे मेरा पैन कार्ड का फोटो डाला था, तो पैन कार्ड को ही उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। पैन कार्ड से हो जाता है, मैं most of the time PAN card he use करता हूँ, पैन कार्ड से एक्सेप्ट हो जाता है वहाँ पे। तो अभी यहाँ पे प्रॉफिट शेयर में भी देखते हैं कि यहाँ पे अभी विड्रॉल रिक्वेस्ट कोई नहीं डाल सकता। यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉफिट शेयर मुझे कितने मिलने वाला है, 85% का यहाँ पे प्रॉफिट शेयर मिलने वाला है। तो नेक्स्ट विड्रॉल डेट अभी यहाँ पे दिख नहीं रही, क्योंकि अभी तक मैंने इस पर एक भी ट्रेड नहीं लिया। जब आप फर्स्ट ट्रेड लेते हो, फर्स्ट ट्रेड के 14 डेज बाद इसका आपको पे आउट निकालने के लिए रिक्वेस्ट का ऑप्शन आएगा। आई होप गाइस कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। अगर आपको इस चैनल का मेंबर बनना है तो सब्सक्राइब बटन के साइड में आपको ज्वाइन बटन दिख रहा होगा, वहाँ से आप मेंबरशिप ले सकते हैं। मंथ के एंड वाला जो लास्ट दिन होगा वहाँ पे उस दिन में मैं जितने भी हमारे मेंबर्स हैं उन सभी के साथ एक वीडियो चार्ट रखूँगा, जहाँ पे आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye.
Funny. And a hundred on some shoes, yeah.
Hey.
I always didn't have to have the fool, yeah. Got a hundred on these watches, then I do, yeah.
Hey.
I do it every time I act a fool, yeah. Get my money's in the class and you don't do, yeah. Make a Rigo is the best, so you know who, yeah.
Yeah.
I don't even know the price of who be bad, yeah. Who be bad in the class and who got go to this class.